Hey guys, welcome back to my YouTube channel Easy Makeup. My name is Karishma. Please subscribe my channel and hit the bell icon. जैसा कि आप लोग चाहते थे कि मैं बहुत Fair makeup आप लोगों को सिखाऊं, तो आज मैंने medium skin पर सिखाया है कि किस तरह से Fair makeup करना है। ये बहुत ज़्यादा Fair makeup हुआ था, लेकिन आपने खुद से नोट करना है कि मैंने कौन से प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, क्योंकि मैं बार बार नहीं बताऊंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आज आपको कुछ नहीं मिलने वाला है प्रोडक्ट के रिगार्डिंग, तो मैं आज लिंक नहीं दे रही हूँ प्रोडक्ट की, तो आप लोगों को खुद से देखना है। ये सारे मेरे मोस्ट फेवरेट प्रोडक्ट हैं और इससे बहुत फेयर और बहुत अच्छा मेकअप होता है। बिल्कुल ग्रे नहीं होगा आपका मेकअप, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी लेती हूँ आपका मेकअप ग्रे नहीं होगा, पैची नहीं होगा, केकी नहीं होगा। लेकिन आपने टेक्निक मेरे जैसे यूज़ करनी है, अच्छे से ब्लेंडिंग करनी है और बहुत अच्छे से मेकअप करना है, जैसे कि मैं आपको इसमें गाइड करने वाली हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि वीडियो को अगर आप स्किप करते हो ना देन आप मेकअप कभी नहीं कर पाओगे, ग्रे हो जाएगा आपका मेकअप। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज मैं सारे प्रोडक्ट बताने वाली हूँ, कुछ भी नहीं छुपाऊंगी, नोट डाउन करते रहना। और मैंने लेंसेज जो यूज़ किए हैं, जो कॉन्टैक्ट लेंस यूज़ किए हैं, वो यूज़ किए हैं फ्रेश लुक। और उसके बाद क्योंकि स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई थी इसलिए मैंने रिकोड सिरम यूज़ किया है, फेस सिरम, उससे बहुत अच्छे से मसाज दी है, अच्छी खासी क्वांटिटी यूज़ की थी क्योंकि सुपर ड्राई स्किन थी। उसके बाद अच्छे से इसको अप्लाई कर दिया, अप्लाई करने के बाद मसाज दे दी। उसके बाद मैंने इल्यूमिनेटर भी यूज़ किया, इल्यूमिनेटर मैंने यूज़ किया है शुगर का, जो कि मेरा मोस्ट फेवरेट है और इसका रिजल्ट भी बहुत ज़्यादा मुझे पसंद है। इसके बाद मैंने यूज़ किया था प्राइमर, और प्राइमर मैंने यूज़ किया है एस ऑफ बेस प्राइमर, जो कि ऑल स्किन टाइप है। तो आपने ये ज़रूर अपनी वैनिटी में ऐड करना है अगर आप एक मेकअप आर्टिस्ट हैं। इससे मेकअप कभी भी ग्रे नहीं होता, कभी ख़राब नहीं होता, तो आपने ये प्राइमर का भी ध्यान रखना है। उसके बाद मैंने आई प्राइमर यूज़ किया है आई मेकअप के लिए, ओ टू ओ ब्रांड है इसकी और बहुत अच्छा है, ईजिली ब्लेंड हो जाता है। आई प्राइमर आपको पता है क्यों यूज़ किया जाता है, इसलिए जैसे कि आपकी जो आइज़ में लाइन आ जाती है ना जब आप मेकअप कर रहे होते हो, कंसीलर से लाइन्स आ जाती हैं, लेकिन इससे आई प्राइमर अगर आप यूज़ करते हो ना इससे लाइन्स नहीं आती। इसके बाद मैंने इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड कर दिया था, डैम ब्यूटी डैम ब्यूटी ब्लेंडर के साथ मैंने इसको बहुत अच्छे से कर दिया था ब्लेंड। उसके बाद मैंने फॉरएवर का ही एक लूज़ पाउडर लिया है फेयर शेड में, और उसके बाद उससे मैंने अच्छे से उसको लॉक कर दिया, लेकिन आइज़ को ओपन मत करने देना वरना लाइंस आ जाएंगी, ठीक है। तो अच्छे और बहुत ज़्यादा स्ट्रेच भी मत करना आइज़ को, अगर स्ट्रेच करोगे तब भी लाइंस में एडजस्ट हो जाएगा ये पाउडर और फिर लाइंस दिखेंगी, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करना है। उसके बाद बहुत लाइट ब्राउन कलर के साथ मैंने आई मेकअप को स्टार्ट किया। किस तरह से किया है आपने खुद देखना है। क्रीज लाइन को इन्हेंस किया है, ऑलरेडी जो डीप सेट आइज़ थी इनको थोड़ा सा बाहर की साइड दिखाना था, इसलिए देखिए इस तरह से सबसे पहले लाइट ब्राउन से स्टार्ट किया, उसके बाद dark brown dark brown colour लिया और जो क्रीज लाइन थी उसको इन्हेंस किया, बहुत अच्छे से ब्लेंड भी किया। उसके बाद मैंने एक वाइन कलर बनाया क्योंकि इनके आउटफिट में वाइन कलर था, उसमें मैंने ब्राउन और मरून को मिक्स करके कुछ वाइन जैसा।
इसके ही।
बाद मैंने लिया एक लिक्विड कंसीलर और फटाफट से एक कट क्रीज को क्रिएट किया, इस तरह से आईज़ को ऊपर ओपन करने के लिए कहा और फिर मुझे एक गाइडलाइन मिल गई थी। इस तरह से मैंने अच्छे से कट क्रीज को किया और फिर ग्रीन कलर, क्योंकि इनके आउटफिट में ग्रीन बहुत ज़्यादा था, तो मैंने ग्रीन कलर अप्लाई करना स्टार्ट किया अपने आई शेडो पैलेट से ही। आई शेडो पैलेट मैंने आज मोर्फी यूज़ किया है।
और अगर आज का मेकअप आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ बहुत सारे हार्ट्स छोड़ देना कमेंट बॉक्स में, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं इतनी मेहनत से मेकअप करती हूँ और बहुत अच्छे से आप लोग मेरी वीडियोज़ को प्यार देते हैं। और मुझे Instagram पर अगर अभी तक आप लोगों ने फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट से मुझे फॉलो कर लीजिएगा। मेरे स्क्रीन पर आपको मिल जाएगा मेरा इंस्टा अकाउंट। और अगर आप हमारी ऑनलाइन या ऑफलाइन कोर्सेज में इंटरेस्टेड हैं देन दिए गए नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं। ग्रीन कलर अप्लाई करने के बाद मैंने आउटर और इनर कॉर्नर पर डार्क ग्रीन के साथ उसको स्मच किया था, उसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया था। उसके बाद मैंने यूज़ किया है जेल आईलाइनर जो कि मेबलिन ब्रांड का है। उसके बाद मैंने एले गर्ल ऑरेंज करेक्टर को बहुत अच्छे से जहाँ जहाँ पिगमेंटेशन है, जहाँ जहाँ मुझे लग रहा था कि ग्रे हो सकता है मेकअप, यहाँ ज़्यादा डार्क है स्किन, वहाँ पर मैंने बहुत अच्छे से ऑरेंज करेक्टर को अप्लाई किया। उसके बाद डैम ब्यूटी ब्लेंडर से फटाफट से इसको ब्लेंड कर लिया।
और यहाँ पर मैंने जो
ब्लेंडर यूज़ किया है वो है फॉरएवर 52 और बहुत ज़्यादा अच्छा ब्लेंडर है। आपका ब्लेंडर हमेशा ऐसा होना चाहिए जब आप उसको पानी में डाल के स्क्वीज़ करते हो ना, देन वो अपनी जो भी उसकी साइज़ होती है ना उससे तीन गुना हो जाना चाहिए। उसके बाद मैंने डर्मा पैलेट से एक इनकी स्किन से डार्क टोन में एक कंसीलर उठाया है और इनके फेस पर जहाँ जहाँ मैंने पिगमेंटेशन पर ऑरेंज करेक्टर लगाया है ना, उसी के ऊपर टॉपअप कर दिया उस डर्मा पैलेट के कंसीलर से। फटाफट से इसको अप्लाई करने के बाद मैंने ब्लेंड किया है। तो ब्लेंडिंग के लिए मैंने फिर से वही यूज़ किया है ब्यूटी ब्लेंडर जो कि फॉरएवर 52 का था। इसको अच्छे से ब्लेंड करने के बाद ये जो प्रोडक्ट है जो मैं अभी यूज़ कर रही हूँ ये सच में बहुत अच्छा है। अगर आप डस्की स्किन पर वर्क कर रहे हो, पर Fair makeup करना है ना और आप चाहते हो बिल्कुल ग्रे ना हो मेकअप और अच्छा भी लगे, तो आपको ये प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए।
अगर आपको डस्की स्किन
ये है makeup studio किया है, बहुत ज़्यादा हाई कवरेज है, बिल्कुल मेकअप को ग्रे नहीं होने देगा और बहुत ज़्यादा Fair makeup इससे होगा।
cream foundation use.
तो आप लोग देखेंगे कि किस तरह से मैंने आज Fair makeup किया है। तो उसका जो मैजिकल प्रोडक्ट है, जो सीक्रेट है ना Fair makeup का, वो यही है। इसको अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए। ब्लेंड करने से पहले मैंने इस पर मिस्ट अप्लाई कर लिया था, जो मिस्ट होते हैं, जिससे कि क्योंकि स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई थी और मैंने अपने ब्लेंडर पर थोड़ा सा मिस्ट स्प्रे कर लिया था जिससे कि अच्छे से मैं इसको ब्लेंड कर पाऊँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा थिक होता है। इसके बाद मैंने अप्लाई किया है कंसीलर, लिक्विड कंसीलर यूज़ किया है। रिकोड किसी और ब्रांड का आप करना चाहें देन आप कर सकते हैं। बेस्ट में टार्ट आता है, वो तीन चार हज़ार में आता है, इसलिए मैंने सस्ते में ही किया है। तो आप लोग रिकोड भी कर सकते हैं, थाउजेंड अराउंड आ जाएगा। बहुत अच्छा कंसीलर है। इसको फटाफट से लगाकर मैंने इसको हाईलाइटिंग के लिए यूज़ किया है, जिससे कि मुझे और अच्छा Fair makeup मिल सके। तो मैंने इसको अच्छे से लगाया और उसके बाद मैंने इसको बहुत अच्छे से ब्लेंड कर दिया। उसके बाद मैंने टिंट यूज़ किया है रिकोड ब्रांड का, पिंक कलर में टिंट था, फायर इन योर आइज़ इसका जो शेड है। उसके बाद मैंने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया, क्योंकि जो हमारा हमारे पास जो फेस था वर्क करने के लिए वो बहुत ज़्यादा लॉन्ग था और मुझे थोड़ा सा ब्रॉड दिखाना था, इसलिए मैंने पूरे डब्ल्यू शेप में थोड़ा सा बिल्कुल नोज़ तक लेकर आई हूँ इसको, ब्लश को। उसके बाद मैंने लूज़ पाउडर को देखो किस तरह से अप्लाई किया है। और लूज़ पाउडर को जब मैंने अप्लाई किया था, जो ब्रांड थी मेरे लूज़ पाउडर की वो थी फॉरएवर 52। एक फेयर शेड में मैंने लूज़ पाउडर लिया है, जिस जिसको मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से सेट कर लिया है, लॉक कर लिया है अपने बेस को। उसके बाद मैंने कॉन्टोर किया है। तो कॉन्टोर के लिए आपको एक लाइट और डार्क शेड के बीच का शेड लेना है, तो मैंने वही लिया है क्योंकि मेरे पास जो स्किन थी वो medium skin tone था अगर फेयर स्किन पर करती देन लाइट लेना था, और अगर डस्की होती तो डार्क कलर के साथ करना था। उसके बाद मैंने ब्लश जो है आज पिंक यूज़ किया है, पीच नहीं किया है। डार्क ब्राउन के साथ अच्छे से पाउडर कलर लिया था उसी पैलेट से जिससे आई मेकअप किया था, मोर्फी का पैलेट था। डार्क ब्राउन के साथ आईब्राउज को फिल किया। उसके बाद जो मैंने पेंसिल यूज़ की है, ये ब्राउन पेंसिल है, रिकोड ब्रांड है, बहुत अच्छी पेंसिल है। इसको डार्क ब्राउन के साथ, डार्क ब्राउन कलर जो मैंने अपनी आईब्राउज के लिए लिया था उसके साथ अच्छे से ब्लेंड कर दिया अंडर आई पर लगाकर। उसके बाद मैंने क्या किया है, एक लाइट शेड, ना तो वो मरून था ना तो वो ब्राउन था, वो बीच का ही एक शेड था, वाइन जैसा ही था, उसको लेकर मैंने अच्छे से इससे ब्लेंड कर लिया अंडर आई मेकअप को। उसके बाद मैंने ब्लैक पेंसिल यूज़ की, वाइट नहीं की, क्योंकि इनकी आइज़ जो थी ऑलरेडी काफ़ी बड़ी थी, अगर मैं वाइट कलर यूज़ करती वो और ज़्यादा बड़ी लगती। उसके बाद मैंने ग्लिटर्स यूज़ किए हैं, लिक्विड ग्लिटर, और ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा आइज़ की जो क्रीज थी उसको इन्हेंस किया है। उसके बाद मैंने यूज़ किया है उसके बाद मैंने फिक्सर यूज़ किया है जो कि PAC ब्रांड का है और बहुत अच्छा है, उसे आप ले सकते हैं। इसके बाद मैंने एक स्विस ब्यूटी मस्कारा लिया है जो कि मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया और काफ़ी सस्ते में मिल जाता है। मस्कारा अप्लाई करने से पहले मैंने लैशेज़ अप्लाई कर लिए थे और फाइनल लुक कुछ इस तरह का था। और ये वीडियो देखने के बाद फिर भी आपके माइंड में कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी रहती है, देन फटाफट से मुझे डीएम कीजिए Instagram पर, और मुझे फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और बहुत सारे लोगों में शेयर करना जिनको Fair makeup पसंद है और उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती होगी Fair makeup करने में। और इस तरह की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर।